नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रृंगार और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस चैनल पर, जहां पर हम टेक्निकल बातें करते हैं, जहां पर हम कार से जुड़ी बातें करते हैं, बाइक से जुड़ी या फिर इनकी टेक्नोलॉजी से जुड़ी बातें करते हैं। आज भी ऐसा एक टॉपिक मैं लेकर आया हूं आप सबके लिए। टॉपिक है सेफ्टी का, गाड़ियों की सेफ्टी का। हम यहाँ पर सेफ्टी वाइज क्या फीचर्स होने चाहिए उसकी बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे कि top 10 गाड़ियाँ कौन सी है इंडिया में फिलहाल जो सबसे सेफेस्ट हैं। इन गाड़ियों की हमने लिस्ट बनाई है, उसके आधार पर बताएंगे NCAP rating कितनी मिली हुई है इसके बारे में बताएंगे। फिलहाल तो हम NCAP के अकॉर्डिंग चलेंगे कि NCAP ने कितनी रेटिंग दी हुई है क्रैश टेस्ट करने के बाद, और लास्ट में भी बताऊंगा कि कौन सी गाड़ियां ऐसी हैं जो NCAP में ना होने के बाद भी सेफेस्ट है। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप इसे लाइक कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आगे भी इस प्रकार के जब वीडियोस हम बनाएं तो आपको इसकी जानकारी मिले, और अगर सब्सक्राइब कर दिया तो कोई बात ही नहीं है। सबसे पहले दोस्तों जान लेते हैं NCAP क्या है या ग्लोबल NCAP क्या है। तो ये एक प्रकार की कार टेस्टिंग बॉडी समझ लीजिए, जो कि इसका अगर फुल फॉर्म देखें तो न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम होता है। इसका मतलब है कि जो भी नई गाड़ी मार्केट में आ रही है, जिस भी कंपनी की रहे, तो क्या करते हैं ग्लोबली पूरे वर्ल्ड में जितनी भी गाड़ियाँ बन रही मैन्युफैक्चर और उनके मॉडल्स को लेकर के उसे चेक करती, क्रैश टेस्ट उनके ऊपर परफॉर्म किए जाते हैं। उसके बाद निकाला जाता है कि भाई ये गाड़ी बराबर सेफ है या फिर नहीं है, कस्टमर के लिए ठीक है या नहीं है, तो उस हिसाब से इसे रेटिंग दी जाती है। हर एक कंट्री का भी होता है, जैसे रशिया का अपना एक NCAP होगा कि भाई रशिया की जो गाड़ियां निकल रही है उनको कर दिया, USA का होगा। ऐसे एक ग्लोबल NCAP है जिस पर इंडिया की सारी गाड़ियां भी जा रही है। सो ग्लोबल NCAP rating लेकर ये गाड़ियां आ रही है। तो अब देखते हैं किसे कितनी रेटिंग मिली है, कौन सी गाड़ी सेफेस्ट इन्होंने बताई है और एक्चुअली में कौन सी गाड़ी सेफेस्ट है। तो दोस्तों सबसे पहले हम तो बात करने वाले हैं सबसे निचली स्तर की गाड़ी जो कि सबसे कम स्टार रेटिंग लेकर आई है, उससे चलेंगे और सबसे टॉप पे जाएंगे जिसने सबसे ज़्यादा रेटिंग ली हुई है। जी हाँ, आपको पता होगा नेक्सॉन, अल्ट्रोज, XUV 300 SL में बहुत सारे नाम सुनेंगे। तो देखते हैं लिस्ट में कहाँ पर इनका स्थान होता है। सबसे पहले दोस्तों आती है Hyundai की i20, जिसे मिले हुए 3 स्टार। अब i20 आपने देखी होगी गाड़ी, Hyundai की गाड़ी है, प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में आती है, काफ़ी अच्छे पावर के साथ आती है, काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस के साथ आती है, बहुत सारे प्रीमियम फीचर्स भी डले हुए। बट सेफ्टी वाइज हाँ सेफ होती है, airbags आपको मिलते हैं, 2 मिलते हैं, 6 मिलते हैं टॉप एंड वेरिएंट अगर लेते हैं तो। बट जब क्रैश टेस्ट कराया गया NCAP में तो निकल के आया कि भाई इसे सिर्फ 3 स्टार रेटिंग दी गई है, और चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग भी NCAP देता है जिसमें इसको मिला है सिर्फ 2 स्टार। तो सेफ्टी के हिसाब से आप देख सकते हैं कि अगर आप इसी सेगमेंट में सोच रहे हैं लेने के लिए गाड़ी, तो i20 अगर आप सेफ्टी प्रेफर करते हैं तो i20 को छोड़कर आप अल्ट्रोज ले सकते हैं जिसको 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग है, वो भी लिस्ट में आगे आएगी, उसके बारे में भी बात करते हैं। सो दोस्तों ये तो थी पहली गाड़ी। अब देखते हैं दूसरी कौन सी गाड़ी है, या फिर 9वें नंबर पर जिसे हमने रखा है, ये 10th number पर थी, अभी 9वें नंबर पर जिस गाड़ी को रखा है उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों दूसरी गाड़ी आती है टोयोटा की इटियोस लीवा। इस गाड़ी को NCAP ने क्रैश टेस्ट परफॉर्म करने के बाद सेफ्टी के लिए स्टार रेटिंग दी है 4 स्टार की, यानी कि थोड़ी सेफ गाड़ी ये i20 के मुकाबले हो सकती है। हैचबैक सेगमेंट की ही दोस्तों ये भी गाड़ी होती है। चाइल्ड सेफ्टी की बात करें तो इसमें ISOFIX एंकरेज पॉइंट्स दिए गए। ISOFIX क्या है? ये एक प्रकार के एंकरेज पॉइंट्स होते हैं, आपकी पिछली सीट पर कुछ पॉइंट्स होंगे जहां पर अब अगर आपके घर में बच्चा है तो उसके लिए एक सीट खरीदते हैं, 60-70 हज़ार रुपये की सीट खरीदते हैं, फिर उसको वहाँ पर अटैच कर सकते हैं उस सीट के ऊपर।
एक्चुअली क्या होता है, अगर ज़्यादा छोटे बच्चे हैं 10-12 महीने के, एक आध साल 2 साल के, जो अच्छे से साइड पे बैठ नहीं पाते हैं, उनको सीट बेल्ट लगाकर आप उनको पूरी सेफ्टी नहीं प्रदान कर सकते हो, क्योंकि सीट बेल्ट जो होते हैं उनके पूरे शरीर पर नहीं लग पाते, सिर्फ पेट का हिस्सा बस कवर हो पाता है। फिर उनकी सेफ्टी का आपको ख्याल आएगा, तो उसके लिए एक सीट आती है बच्चों के लिए, वो सीट आप लेंगे तो आपकी गाड़ी में एंकरेज पॉइंट्स भी तो होने चाहिए, तो इस गाड़ी में अवेलेबल है, इसलिए इसे चाइल्ड सेफ्टी के लिए थोड़ी ज़्यादा सेफ्टी रेटिंग मिली हुई है, 3 स्टार की मिली हुई है। साथ ही इसमें एक और फीचर आता है जो इसको 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग की तरफ ले जाता है, वो है एडजस्टेबल हेडरेस्ट। देखिए दोस्तों, हेडरेस्ट जो होता है आपकी गाड़ी का, वो आपको लगता है कि आपको आराम करने के लिए होता है, एक्चुअली वो चीज़ नहीं होता। उसका मेन फंक्शन ये होता है कि जब भी आपको अगर गाड़ी इम्पैक्ट कर जाती, कहीं पर क्रैश कर जाती या कहीं पर मान के चलिए हो गया भाई आपका कोलिजन हो गया किसी दूसरी गाड़ी के साथ, या तब क्या होता है कि आपका नेक जो है एकदम से पीछे की तरफ जाएगा। जैसे ही आप टकराए आगे जाएगा, फिर जो एयरबैग निकले उस पर टकराएगा, फिर पीछे की तरफ जर्क लगेगा। तो ये जर्क में क्या हो सकता है, फिर पीछे से किसी ने आपको ठोक दिया तो पीछे की तरफ जर्क मिलेगा, तब गर्दन आपकी पूरी मुड़ सकती है। इसलिए वहाँ पर एक हेडरेस्ट दिया रहता है, जिसका मेन काम क्या है कि आपके सर को, आपके जो सिर है उस पार्ट को रोक ले, तो आपके एक गर्दन को एक और सपोर्ट मिल जाता है वहाँ पर। ये हेडरेस्ट का मेन काम रहता है। सो एडजस्टेबल है तो बहुत ही बढ़िया बात हो जाती है, आप अपने हाइट के हिसाब से उसे एडजस्ट कर लीजिए अपने सर के हिसाब से। अगर नहीं है तो फिर इंटीग्रेटेड आते हैं बहुत सारी गाड़ियों में, आपने देखा होगा पुरानी टियागो जो आती थी उसमें भी इंटीग्रेटेड हुआ करते थे। हाइट ज़्यादा होने की वजह से क्या होता था कि गर्दन थोड़ी ऊपर उनसे जाती थी, तो उतनी अच्छी सेफ्टी नहीं मिल पाती थी। तो अच्छा है कि एडजस्टेबल है। सो दोस्तों ये तो ही टोयोटा इटियोस की बात। अब बात करते हैं हमारी 8वें नंबर की गाड़ी यानी कि होंडा अमेज की। सो होंडा अमेज की अगर बात करें, इसे सेफ्टी रेटिंग टोटल मिली हुई है 4 स्टार की। बट हाँ दोस्तों, चाइल्ड सेफ्टी में इतना कुछ खासा इसने कमाया नहीं है। 1 स्टार की सेफ्टी रेटिंग है जो कि बहुत पुअर क्वालिटी की चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग है। एंकरेज पॉइंट्स नहीं दिए गए हैं, कुछ भी नहीं दिया गया है। सो अडल्ट्स की बात करें, 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है काफ़ी सारी चीज़ें, जैसे एयरबैग हो गया, seat belt pretensioner, load limiter के साथ ये गाड़ी आती है। सो अगर आप अकेले चलना ज़्यादा पसंद करते हैं या अपने दोस्तों के साथ घूमना पसंद करते हैं तो ये गाड़ी आपको सेफली पहुंचा देगी। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे 7वें नंबर की गाड़ी जो कि अच्छी खासी सेफ्टी रेटिंग लेकर आई है। ये गाड़ी है मारुति सुजुकी की। जी हाँ दोस्तों, मारुति सुजुकी में भी सेफ्टी रेटिंग काफ़ी अच्छी है। विटारा ब्रेजा गाड़ी होती है, 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग लेकर आई है। कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी, जैसे कि इसने काफ़ी धूम भी मचा रखी थी जैसे ही कॉम्पैक्ट एसयूवी नए नए आए थे मार्केट में, सबसे ज़्यादा विटारा ब्रेजा ने मार्केट गेन किया था। सो 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग भी मिलती है, 3 स्टार की चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग भी मिलती है ISOFIX एंकरेज की वजह से, या आप कहिए कि और भी सारे फीचर्स ऐसे हैं जिनकी वजह से इसको अच्छी सेफ्टी रेटिंग मिल रही है। सो अगर ये गाड़ी आप लेते हैं, परफॉर्मेंस वाइज ठीक है, इसके मुकाबले में और भी गाड़ियाँ अवेलेबल है मार्केट में जो ज़्यादा फीचर्स के साथ, ज़्यादा अच्छे परफॉर्मेंस के साथ आ रही हैं, बट सेफ्टी के मामले में ठीक ठाक गाड़ी है। अगली गाड़ी जो कि 6वें नंबर पर आने वाली है वो है फॉक्सवैगन की पोलो। दोस्तों हालांकि पोलो आपने देखा हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी काफ़ी कॉम्पैक्ट होती है, छोटी सी गाड़ी होती है, पावर के मामले में बहुत ही बढ़िया होती है। उस सेगमेंट में आप देखेंगे सबसे अच्छा पावर, सबसे अच्छा एक्सेलरेशन आपको ये गाड़ी प्रोवाइड कराती है।
सेफ्टी के बारे में अगर बात करें तो सेफ्टी इसकी काफ़ी अच्छी है। इसे भी 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग अडल्ट्स के लिए मिली हुई है और चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग देखें तो 3 स्टार की सेफ्टी रेटिंग लेकर ये गाड़ी आती है। सेफ गाड़ी होती है, बहुत ही बढ़िया गाड़ी होती है। 4 स्टार की रेटिंग को आप ऐसे देख सकते हैं कि जैसे 5 स्टार हो गया, उसे थोड़ी बहुत अगर एक दो फीचर्स कम है तो फिर 4 स्टार उसे मिलता है। सेफ गाड़ियाँ होती है। सो ये तो थी दोस्तों टॉप 10 में से 6 गाड़ियाँ। अब देखते हैं टॉप 5 में कौन सी कौन सी गाड़ी आ रही है। टॉप 5 की गाड़ियों को हम देखते हैं। सो 5th number पे जो गाड़ी आ रही है दोस्तों वो है महिंद्रा की मराजो। ये गाड़ी 7 सीटर व्हीकल होती है, 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग लेकर आती है, 2 स्टार की चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग भी है इसके अंदर। बहुत ही बढ़िया गाड़ी है। आप अगर लंबे टूर के लिए जा रहे हैं, MUV vehicle ये होता है, लंबे टूर में काफ़ी ज़्यादा आपको मदद मिलती है, बूट स्पेस काफ़ी बढ़िया मिलता है, साथ में आपको बैठने के लिए काफ़ी जगह मिलती है, तो लंबे सफ़र के लिए सेफ्टी वाइज भी काफ़ी अच्छी ये गाड़ी होती है। अगले नंबर पर जो कि चौथा नंबर है उस पर आती है दोस्तों टाटा की गाड़ियाँ टिगोर। अब आप देखेंगे टाटा की गाड़ियाँ लगातार मिलेंगी आपको, क्योंकि टाटा की सारी गाड़ियाँ लगभग बहुत ही अच्छी सेफ्टी रेटिंग लेकर आ रही है, सेफेस्ट गाड़ियाँ मानी जा रही है इंडिया में। सो टाटा टिगोर को की जैसे हमने बात करी चौथे नंबर पर ही आ रही है, 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग लेकर आती है, 2 स्टार की चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग लेकर आती है। बट क्योंकि एक सेडान सेमी सेडान व्हीकल है और बहुत ही बढ़िया बॉडी स्ट्रक्चर इसका होता है, बहुत ही बढ़िया इसमें जो है मेटल यूज़ किया जाता है, जो शीट है काफ़ी तगड़ी यूज़ की जाती है, काफ़ी भारी ये गाड़ी होती है, तो सेफ्टी वाइज बहुत ही ज़्यादा मानी जा रही है। जैसे कस्टमर रिव्यूज़ है, देखिए एनकैप के आधार पर तो हमने देखा है, कस्टमर रिव्यूज़ के आधार पर भी लिस्ट बनाई गई है। सो टिगोर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है, टाटा टिगोर हो गई, टियागो हो गई, ये गाड़ियाँ बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। साथ में टियागो की भी आप बात कर लीजिए, ये भी 4th number पर आती है, क्योंकि उसमें भी सेफ्टी रेटिंग आप देखेंगे 4 स्टार की है, टिगोर की तरह ही है। दोनों गाड़ियां एक दूसरे की थोड़ी बहुत ही अंतर है, जैसे बूट स्पेस का थोड़ा अंतर, व्हील स्पेस का थोड़ा सा अंतर आपको मिलेगा। सो दोस्तों अब आती है तीसरे नंबर की गाड़ी। टॉप 3 में जो गाड़ी आ रही है तीसरे नंबर पर वो है टाटा नेक्सॉन। जी हाँ दोस्तों, ये गाड़ी तीसरे नंबर पर आ रही है। आपने सुना है कि टाटा नेक्सॉन जो इंडिया की सेफेस्ट गाड़ी है, बिल्कुल सबसे पहले जिस गाड़ी ने इंडिया की जिस गाड़ी ने 5 स्टार रेटिंग लेकर आई थी एनकैप में, वो थी टाटा नेक्सॉन। इंडिया में सबसे पहली ऐसी गाड़ी बनी हुई थी जो 5 स्टार रेटिंग लेकर आ रही थी, इसलिए इसे safest car, first safest car India की माना जाता है। और हाँ, बिल्कुल ही खरी उतरती है, 5 स्टार की ग्लोबल एनकैप रेटिंग के साथ ही आती है। साथ ही चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग की बात करें तो 3 स्टार की चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग की गाड़ी को मिली हुई है। तो बहुत ही बढ़िया गाड़ी है, कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में है। पावर के बारे में आपको कभी भी देखना नहीं होगा, पावर बहुत ही अच्छा जनरेट करती है। पेट्रोल में अवेलेबल है, डीजल वेरिएंट में भी अवेलेबल है। पेट्रोल में जहां आपको पावर ज़्यादा मिल जाता है, वहीं टॉर्क की बात करें तो डीजल वेरिएंट में आपको बहुत ही बढ़िया टॉर्क इस गाड़ी में मिलता है। साथ ही बहुत सारे फीचर्स इसमें अवेलेबल है, जैसे आयरा टेक्नोलॉजी मिलती है जो आपके मोबाइल से आप कनेक्ट कर सकते हैं, तो मोबाइल के थ्रू काफ़ी सारे ऑपरेशन आप गाड़ी में कर पाएंगे। ऐसे बहुत सारे फीचर्स के साथ ये गाड़ी आती है और कम बजट में आ जाती है। अब दोस्तों दूसरे नंबर की गाड़ी की बात करते हैं कि सेकंड मोस्ट सेफ गाड़ी कौन सी होगी, तो ये है टाटा ही की तरफ से टाटा अल्ट्रोस।
जी हाँ दोस्तों, ये सेकंड नंबर पर आ रही है क्योंकि इसे भी मिली हुई है 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग अडल्ट्स के लिए और चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग मिली हुई है 3 स्टार की। गाड़ी आती है दूसरे नंबर पर। अल्फा आर्किटेक्चर बना हुआ है जो कि बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आप कह सकते हैं, बहुत ही बढ़िया स्ट्रक्चर होता है जो गाड़ी को कहीं भी इम्पैक्ट होता है तो आपको बिल्कुल सेफ रखता है। 2 एयरबैग के साथ ही ये गाड़ियाँ इतने कमाल करती है। अगर सोचिए 6 एयरबैग मिले होते तो ये गाड़ियों में और कितनी सेफ्टी मिल जाती। बट फिलहाल टाटा ने दो ही एयरबैग के साथ ही कमाल कर दिखाया है। 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग लेकर ये गाड़ियाँ आती है, नेक्सॉन भी, अल्ट्रोज भी, और जैसे हमने देखा फोर्थ पायदान पे थी टिगोर, टियागो। अब दोस्तों अगर टाटा की सारी गाड़ियाँ अभी निकल गई तो फिर फर्स्ट नंबर पर कौन सी गाड़ी होगी, आप यही सोच रहे होंगे। तो इसका जवाब है कि फर्स्ट नंबर पर आती है महिंद्रा की गाड़ी जो कि है XUV 300। ये गाड़ी को 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग तो मिली हुई है अडल्ट्स के लिए, साथ में मिली हुई है 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग बच्चों के लिए। सो ये गाड़ी फर्स्ट नंबर पर यहाँ बैठती है। सेफ्टी वाइज बहुत ही बढ़िया गाड़ी है, बच्चों की सेफ्टी भी इसमें बहुत बढ़िया दी गई है। तो ये गाड़ी होती है फर्स्ट नंबर पर। तो ये लिस्ट थी दोस्तों टॉप 5 में से जो आप जो भी गाड़ी चूज़ करेंगे वो गाड़ी आपके लिए काफ़ी सेफ होने वाली है। टॉप 3 में से अगर चूज़ करते हैं, अगर आप कॉम्पैक्ट SUV या फिर लेने वाले हैं हैचबैक गाड़ी, तो बिल्कुल आप अल्ट्रोस पे जा सकते हैं या फिर नेक्सॉन कॉम्पैक्ट SUV के लिए जा सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं सेडान ही लेने का, तो सेडान गाड़ी फिर अवेलेबल है टिगोर, जो कि 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है। सो ये था दोस्तों सेफ्टी के लिए कंपेरिजन। आगे भी इस प्रकार के वीडियो बनाते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।